गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स ये देखिए, सुबह का समय है, बहुत अच्छा मौसम है और ये देखिए मेरे टिकोमा के फूल। बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं। आज लगता है बारिश होने वाली है और मैंने सारे प्लांट इस शेड के नीचे रख दिए हैं ताकि बहुत ज़्यादा पानी ना इनमें रुक जाए। और आज हम बात करने वाले हैं इलायची के पौधे के बारे में। तो इलायची का पौधा लोग लगाने से कतराते हैं कि इलायची तो लगती नहीं है तो क्या करेंगे लगा के। तो देखिए, ये है मेरा इलायची का पौधा। ये मैंने, मैं नर्सरी से लेकर आई थी और बीज से भी कई लोग लगा लेते हैं। तो लेकिन मैं ये नर्सरी से लेकर आई थी और इसको मैंने छोटे से पॉट में लगाया था। मुझे भी ऐसे ही लगा था कि चलेगा कि नहीं चलेगा, लेकिन ये बहुत ही अच्छा निकला और बहुत अच्छा चल गया। और इसमें देखिए बहुत सारी, अब बहुत सारे प्लांट बन गए हैं एक ही प्लांट से। तो जड़ इतनी फंसी हुई है कि इसको अभी अलग करना मुश्किल है। अगर अलग नहीं किया तो ग्रोथ नहीं हो पाएगी, इसलिए मैंने इसको अभी थोड़ी देर के लिए पानी में रखा है ताकि मिट्टी नरम हो जाए और मैं इसको आसानी से अलग कर पाऊँ। ये देखिए थोड़े थोड़े बबल्स निकलने शुरू हो गए हैं और इसका मतलब है कि पानी जड़ों के अंदर की ओर जा रहा है और मिट्टी नरम हो जाएगी। तब तक हम पॉट तैयार कर लेते हैं। ये एक पॉट है, इसमें तीन छेद हैं और एक बड़ी ठिकरी मैंने दो छेद पर रख दी और एक ठिकरी और छोटे छेद पर रख देते हैं। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बजरी। एक लेयर हम बजरी की बिछाएँगे जो कंस्ट्रक्शन में काम आती है, वही वाली बजरी। और एक लेयर हमने इसके ऊपर बजरी की बिछा दी। और इसके ऊपर हम सूखे पत्ते डालेंगे जो हमारे गार्डन में से ही निकलते हैं जब हम प्रूनिंग करते हैं। तो ये एक लेयर इसकी होगी। और बाकी ये जो मिट्टी है इसमें मैंने 50 परसेंट garden savesoil और 25 परसेंट बालू रेत और थोड़ी सी बोन मील और थोड़ी सी नीम खली मिलाई है ताकि इसको फंगस ना लगे। जो भी इसमें प्लांट लगाएँगे हम उसे फंगस ना लगे। और अब हमारी ये मिट्टी नरम हो गई है, अब हम इसको निकाल लेते हैं। फिर भी थोड़ा जड़ें जो आपस में फंसी हुई हैं उसको तीखी किसी चीज़ से हमें निकालना पड़ेगा। और आप किसी भी तीखी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाकू का या कैंची का, या फिर आप रंबा जो भी होता है गार्डन में काम आता है उसको ले सकते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है ऊपर का तना टूटे ना। अगर ऊपर का तना टूट गया तो शायद आपका प्लांट मर जाए, लेकिन जड़ से हमने इसको अलग करना है थोड़ा थोड़ा आराम से इसको अलग करना है। देखिए ये कितने सारे हमारे पास प्लांट हो गए हैं। इतने तो हमारे पास गमले नहीं हैं, लेकिन प्लांट बहुत ज़्यादा हो गए हैं। और अब हम इनको लगाएंगे अलग अलग पॉट में ताकि ये ग्रोथ अच्छी कर सकें। इनमें जो मदर प्लांट है वो है ये वाला। ये मदर प्लांट है जो मैं नर्सरी से लेकर आई थी, उसी से ये इतने सारे और प्लांट बने हैं। अब हम देखते हैं कि गमले में किस तरह से लगाना है। ये है गमला जो मैंने जैसे एक गमला पहले तैयार किया था, उसी तरह मैंने और भी गमले तैयार कर लें। इसको अब हम नीचे थोड़ी सी मिट्टी पहले से डाली हुई है और थोड़ी सी आ, सेंटर में इसको प्लांट को रखेंगे, रूट को रखेंगे और उसके साइड्स में चारों तरफ मिट्टी डाल देंगे और इसको अच्छे से दबा देंगे। अच्छे से दबा देंगे ताकि ये हिले ना। और फिर थोड़ा सा टैप ज़रूर कर लें गमले को एक बार अच्छी तरह टैप करने से फिर एयर बबल्स भी नहीं रहती हैं प्लांट में। मेरा कैमरा नीचे तक नहीं गया इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाई। इसी तरह ये जो नीचे जड़ें हैं इसको, इनको आप काट भी सकते हो और रख भी सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे करके इसी तरह सारे प्लांट हम लगा लेंगे और उसके बाद इनकी केयर करनी हमने एक दिन के लिए इनको छाँव में रखना है, बारिश में भी नहीं रखना है और धूप में भी नहीं रखना है। बारिश में रखेंगे तो बहुत ढेर सारा पानी आ जाएगा इसमें और हमारी जड़ें, इसकी प्लांट की जड़ें ख़राब हो जाएंगी। अगर धूप में रखेंगे तो ये स्ट्रेस में आ जाएगा। ये देखिए गमलों में आपने जब भी तैयार करना है गमले को तो ये ध्यान रखना है, छेद के ऊपर आपने बजरी डायरेक्ट भी बिछा सकते हैं, ठिकरी भी रख सकते हैं। इस तरह छेद होना बहुत ज़रूरी है गमले में। अगर छेद नहीं होगा तो पानी बाहर नहीं निकलेगा और जड़ें हमारी प्लांट की जड़ें ख़राब हो जाएंगी। और इस तरह से छेद को कवर करना भी बहुत ज़रूरी है। इसके ऊपर भी हम वैसे ही पत्ते डाल लेंगे, पहले बजरी बिछाई फिर पत्ते डालेंगे और फिर हम इसमें प्लांट लगाएंगे। और ये हमारे देखिए प्लांट सारे लगकर तैयार हो गए हैं। जब भी प्लांट लगाने के बाद इसको अलग रखें, इसको इसको पानी ज़रूर डालें।
जैसे भी हमारे यहाँ भी कोई मेहमान आता है तो हम उसको सबसे पहले पानी पिलाते हैं। इसी तरह से ये अब पहली बार ये इस अलग अलग पॉट में गए हैं तो इनको पानी देना बहुत ज़रूरी है। पाँच छः गमले हैं मेरे पास, ये जो अभी इलायची के पौधे लगाए हमने, और एक टब में पाँच छः पौधे लगा दिए और ये तीन मेरे पास जो नर्सरी से ग्रो बैग आए थे उनमें लगा दिए। इसी तरह हम आराम से इलायची का पौधा लगा सकते हैं। बहुत ही आसानी से लग जाता है ये पौधा। आप भी लगाएँ और खुशबूदार पौधा है, आपका गार्डन महक उठेगा। इसी तरह गार्डनिंग करते रहें, खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहें, पर्यावरण के साथ जुड़ें और खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहें। Thanks for watching.